दोस्तों आज के इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग project हम डिस्कस करने वाले हैं। ये एक project है, क्लाइंट का है मेरे। हमने एक ऑटोमेटिक skylight बनाया है। skylight आप जानते होंगे ना, सूरज की रोशनी को हम स्टॉप और अलाउ करने के लिए इसको बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारा जो मटेरियल है रोलअप किया हुआ है। ये मटेरियल जो है ऊपर से ब्लैक है, नीचे से ऑफ वाइट है। कस्टमर की डिमांड थी, उसके अकॉर्डिंग यूज़ किया है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जब ये पूरा बंद होता है तो एकदम कंप्लीट ब्लैकआउट हो जाता है, और जब खुलता है तो पूरी रोशनी आएगी सूरज की, ठीक है। तो इसको रोलअप किया हुआ मटेरियल को और ये स्लाइड को हम खींचेंगे तो ये क्लोज हो जाएगा, ठीक है। और डेफिनेटली मोटराइज्ड यूज़ बनाया हुआ है, दोनों तरफ दो मोटर से एक पुलअप मोटर है, दिखा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। इस mechanism को ओपन किया है, आप देख सकते हैं, और मैं बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पर हमारी जो है रोलअप मोटर है। रोलअप मोटर क्या करती है, इसको रोलअप करती है मटेरियल को, ठीक है। और ये जो रोप्स आ रही है ना, ये रोप्स जो है नीचे पुलअप मोटर है। पुलअप मोटर क्या करती है, इसको पुल करती है, जिससे ये रोड जो है हमारी स्लाइड होती है, स्लाइड होके पूरा मटेरियल इसको कवर अप कर देता है, तो पूरा कंप्लीट डार्कनेस हो जाता है, ठीक है। तो ये स्काई लाइट है, आप जानते हैं घर में बीच में जंगला होता है जहाँ से रोशनी आती है, उसको ब्लैकआउट करने के लिए, कवर करने के लिए या ओपन करने के लिए, ये लाइट को अलाउ करने के लिए या स्टॉप करने के लिए इसको बनाया जाता है, ठीक है। तो कैसे काम करता है बताता हूँ आपको, इसका कंट्रोलर कैसे काम करता है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे होंगे ये हमारे पुल अप मोटर्स है जो इस रोप को पुल करती है, इसके साथ साथ हमारा मटेरियल क्लोज होता है, ठीक है। ओके, यहाँ पर तीन स्विचेस आप देख रहे होंगे, तीनों जो है होम स्विचेस है। इनमें मोटर के स्विचेस भी है जो मोटर को ऑफ कर देते हैं। होम पोजीशन पर आने के बाद मोटर को ऑफ करना है, ठीक है। तो इनको हम इन स्विच से ऑफ कर देते हैं। हमने जो है हमारे आ, अच्छे रिलायबिलिटी के लिए यहाँ पर तीन होम सेंसर लगाए, कोई एक तो पुश हो ही जाएगा डेफिनेटली, ओके। तो यहाँ पर मोटर्स भी ऑफ होते हैं और आर्डिनो को भी होम सेंसिंग होती है। इसके अलावा एक और सेंसिंग दी है हमने, और उस तरफ की जो रोलअप वाली जो सेंसिंग है वो मोटर भी यहीं से बंद हो जाती है, ठीक है। तो और यहाँ पर आप देखें ये आईआर सेंसर है। ये आईआर सेंसर का वायर थोड़ा बड़ा रखा है क्योंकि इसको फिक्स करने के बाद इस वायर सेंसर को जो है बाहर की तरफ हमें कहीं पे स्टिक करना पड़ेगा ताकि remote की रेंज में ये आ सके, ठीक है। इसलिए इस वायर को लूज़ रखा है, इंस्टॉलेशन के बाद इसको चिपकाएंगे। यहाँ पर आपको फ़ैन दिख रहा है क्योंकि अंदर जो है मोटर ड्राइवर है जो काफ़ी गर्म होगा, तो उसके लिए फ़ैन है कूलिंग के लिए। और बाकी सर्किट आर्डिनो बेस्ड है, आ, किसी वीडियो में डिस्कस ज़रूर करेंगे इसकी प्रोग्रामिंग के बारे में। आज केवल ये प्रोडक्ट रिव्यू में दे रहा हूँ, ठीक है। हमने इसको पावर अप किया है अडेप्टर से 12 वोल्ट के, और इस सेंसर को हम नीचे की तरफ रखेंगे और अब मैं इसको remote से चलाने वाला हूँ, ठीक है। फ़िलहाल मैं चार फीट का जो ये हमारा जंगला है, skylight है, इसके बीच में खड़ा हूँ, ठीक है। तो हमें बाहर निकलना पड़ेगा इसे ऑपरेट करने के लिए। तो अभी मैंने कैमरा वापस से शिफ्ट किया है बाहर आकर, ओके। तो मैं अब इसको सेंसर को बाहर की तरफ रखता हूँ remote की रेंज में, और अब मैं इसको जो है देखिए यहाँ पर चार बटन से और बीच में ओके पांच बटन से हमने इसको प्रोग्राम किया है, ठीक है। चलिए देखिए ये डाउन का बटन दबाएंगे तो ये रोल डाउन होगा, मतलब क्लोज़ होगा। देखिए दबाता हूँ, आईआर सेंसर है, लेकिन इससे भी हमने आईआर remote से भी ऐसी प्रोग्रामिंग की, जब तक बटन को होल्ड करके रखेंगे ये क्लोज़ होता रहेगा, छोड़ते ही ऑफ हो जाएगा। ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इस प्रोग्रामिंग को करने में मुझे बहुत मज़ा आया था। ठीक है, अब इसको जैसे ही खोलते हैं तो ऊपर का बटन दबाएंगे, जब तक दबाए रखेंगे खुलता रहेगा, छोड़ते ही ऑफ हो जाएगा। हालांकि आरएफ remote में ये प्रोग्रामिंग बहुत आसान हो जाती है, लेकिन मैंने आईआर में भी इस इफेक्ट को दे दिया है। काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे ये बनाना। ठीक है, यहाँ पर देखिए दो बटन और है, लेफ्ट और राइट। लेफ्ट वाला दबाते हैं तो वो अपने आप ही पूरा का वन टच में पूरा क्लोज हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से राइट वाला बटन है, इसको थोड़ा लॉन्ग प्रेस किया तो ये पूरा वन टच में फुल ओपन हो जाएगा। ठीक है, ये जो है डिमांड्स मेरे कस्टमर की थी, मेरे क्लाइंट की थी, उसके अकॉर्डिंग मैंने ये skylight बनाया है। ठीक है, तो देखते हैं इसके डेवलपमेंट प्रोसेस को। आई होप मज़ा आएगा। वीडियो पसंद आए तो बिल्कुल लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें, कमेंट करेंगे मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अगर आप चाहते हैं मैं ये बनाना सिखाऊं तो आप बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, देखिए शुरुआती mechanism हमने ऐसा बनाया जो पीवीसी पाइप्स के ऊपर था और इससे हमने केवल बीच में एक डमी मटेरियल यूज़ किया और उसके थ्रू इसको क्लोजिंग करना चेक किया है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारा जो मटेरियल है काफ़ी लूज़ हो रहा है। ठीक है, तो इस लूज़ को हमें टाइट करने के लिए दोनों जो मोटर्स है, ऊपर वाइंडिंग मशीन और पुलअप मशीन, पुलअप मोटर और वाइंडिंग मोटर, दोनों की स्पीड को इस तरह से सिंक्रोनाइज करना था कि जब हम क्लोज़ करते हैं तब पुलअप की स्पीड ज़्यादा हो और जब इसे वाइंड अप करते हैं तब वाइंड अप मोटर की स्पीड ज़्यादा हो। ठीक है, तो इस तरह से आर्डिनो की मदद से प्रोग्रामिंग तो की जा सकती है, डेफिनेटली किए हैं। प्रोग्रामिंग वाले वीडियो देखे होंगे आपने तो आपको आइडिया लग गया होगा कैसे ये ऑपरेट हो रहा है। ठीक है, फिलहाल इसे हम remote से नहीं केवल बैटरी कनेक्ट करके चला रहे हैं इस mechanism में। ठीक है, तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा, mechanism का क्लोज लुक आ रहा होगा, किस तरह से कौन सी रस्सी किस पुली के ऊपर से जा रही है और कैसे ये मूव कर रहा है। इसके रोलर्स को ज़रा आप ऑब्जर्व कीजिए, डायरेक्शन इसके तीनों रोलर के मूव करने का। ठीक है, तो यहाँ पर हमने जो है हमारा मटेरियल था रैक्सिन, वो हमने पुटअप किया है और अब देखिए remote से चला कर बताते हैं आपको। remote के अप डाउन बटन से हमने प्रोग्राम किया है और डाउन बटन दबाते ही ये डाउन हो रहा है। वीडियो में आगे आप देखेंगे ना तो इसको remote से भी, सॉरी मोबाइल से भी ऑपरेट किया है, मोबाइल ऐप bluetooth के थ्रू भी। ठीक है, तो वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे, देखिएगा आप वीडियो को एंड तक। तो यहाँ पर जो है डाउन बटन से पुलअप हो रहा है और ऊपर बटन से जो है ये ओपन अप हो रहा है। ठीक है, वाइंड अप हो रहा है। तो इस तरह का हमने ये mechanism बनाया है। mechanism काफ़ी इंटरेस्टिंग है, हालांकि इसको बनाने में बहुत बहुत टाइम लगा था। प्रोग्रामिंग इजी है, ज़्यादा टिपिकल नहीं था, प्रोग्रामिंग बहुत कम टाइम में हो गया, लेकिन mechanism बनाने में मुझे एक महीना लग गया। ठीक है, तो अभी देखिए हमने इसको जो है देखिए दूसरे remote से भी चलाएंगे ना तो ये एरो की से हमने प्रोग्राम कर दिया है। अच्छा, बीच में जो ओके का बटन है ना वो इसे इमरजेंसी स्टॉप के लिए है। कभी भी अगर माल फंक्शनिंग करने लग जाए मोटर से इसकी तो ओके बटन दबाते ही ये स्टॉप हो जाएगी।
ओके, और चलिए तो देखिए remote से ये अप एंड डाउन हो रहा है। इससे क्या होगा कि जो जंगले में से जो लाइट्स आती है, skylight है ये डेफिनेटली आप समझ गए होंगे, ऊपर से जो रोशनी आती है सूरज की, उसको क्लोज करने के लिए, एकदम कंप्लीट डार्क ब्लैकआउट करने के लिए है ये, एकदम अंधेरा हो जाएगा अगर इसे बंद करते हैं तो। ठीक है, यहाँ नीचे से आपको व्यू दे रहा हूँ कि नीचे कैसा फील होगा आपको। तो देखिए फिर मैं remote दबाता हूँ यहाँ नीचे से, तो देखिए इस तरह से वो क्लोज होता हुआ आ रहा है और ये यहाँ पर इस तरह से कंप्लीट क्लोज हो जाएगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा यहाँ पर ये लूजिंग दिख रही होगी, इसको टाइट करने का तरीका है, मोटर को थोड़ा अनवाइंड वाइंडिंग अप जो मोटर है उसको थोड़ी देर के लिए चला दें तो ये टाइट हो जाएगा। ठीक है, नीचे से इस तरह का झोल आपको दिखाई देगा, पर वो जब आप पूरा व्यू लेंगे, अभी हमने थोड़ा सा पार्शियल व्यू लिया था इसलिए दिखाई दे रहा था, पूरे व्यू में ऐसा नहीं दिखाई देगा। देखिए यहाँ से दिखाई दे रहा है आपको, ये देखिए। तो हमने बटन दबाया, ये वन टच पे हमने अब ले लिया है, वन टच बटन दबाया, अब पूरा ओपन होने लग गया है। ये जैसा हमने टाइमलाइन के हिसाब से जैसा जैसा इस डेवलपमेंट किया है वैसे वैसे मैं डिस्कस कर रहा हूँ। इसके कंस्ट्रक्शन के ऊपर आप चाहते हैं तो मैं वीडियो बना सकता हूँ, आप कमेंट करके मुझे बताइए। If you are interested only तो ही मैं एनर्जी लगाऊंगा इसको पूरा वापस से रीमेक करने में। ओके, तो इस तरह से आप remote से इसको वन टच से फुल क्लोज और पार्शल क्लोज कर सकते हैं। ठीक है, वैसे पार्शल क्लोज करना मुझे ज़्यादा अच्छा लगा, उसमें क्या होता है कि मटेरियल का जो टाइटनेस है वो मेंटेन रहता है। ओके, तो इस तरह से ये बना है। और आगे आप देखेंगे कि इसको mobilephone से भी bluetooth के थ्रू भी हमने किया है। और दोस्तों इसके अलावा मेरे दो चैनल और है, एक बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स जिसमें बच्चों के लिए, स्कूल जो बच्चे होते हैं उनके लिए उनके लेवल का इलेक्ट्रॉनिक्स और रोबोटिक्स सिखाया गया है। एक और है नोड एमसीयू के लिए है एक चैनल, उसमें हमने केवल नोड एमसीयू की प्रोग्रामिंग सीखी। और ये जो चैनल है हमारा Manmohan Pal नाम से, इसमें हम आर्डिनो और प्रोजेक्ट्स दोनों को डिस्कस करते हैं। तो आज हम केवल project डिस्कस कर रहे हैं, इसकी प्रोग्रामिंग और कंस्ट्रक्शन अगर डिस्कस करना चाहते हैं चाहते हैं कि इस पर वीडियो बनाओ तो आप कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, तो फिलहाल ये देखिए remote से ओपन और क्लोज़ हो रहा है। आई होप पसंद आ रहा होगा। चलिए अब इसको मोबाइल से भी हमने किया है, तो देखिए ये हमने मोबाइल लिया है, मोबाइल में ऐप बनाया है। हाँ दोस्तों, आप कमेंट करके बता नहीं रहे हैं क्या आप ऐप बनाना सीखना चाहते हैं या नहीं सीखना चाहते हैं। कमेंट करके बताइए। अगर आप bluetooth की ऐप बनाना सीखना चाहते हैं तो मैं आपको कस्टमाइज्ड ऐप बनाना सिखाऊंगा, कैसे आप अपनी मर्ज़ी की कोई ऐप बना सकते हैं जिससे आप bluetooth के थ्रू एच सी जीरो फाइव के थ्रू आप किसी भी आर्डिनो project को कंट्रोल कर सकते हैं।
Skylight opening. Skylight closing.
ठीक है, तो चलिए हमने पेयर किया है इस ऐप के थ्रू और अब आप देखेंगे कि यहाँ पर भी सेम तरह के पांच बटन से पार्शल क्लोज, पार्शल ओपन और फुल क्लोज, फुल ओपन और सेंटर में ओके मतलब स्टॉप।
Skylight opening. Skylight pause. Skylight opening.
ठीक है, तो इस तरह से देखिए वन टच स्टॉप में, वन टच ओपन में ओपन हो गया।
Skylight closing.
ये पार्शल क्लोज है, देखिए पार्शल क्लोज जब तक दबाए रखूँगा ये चलता रहेगा।
Skylight closing. Skylight closing.
और जैसे मैं यहाँ पर फुल क्लोज है ये किया तो ये पूरा क्लोज होके स्टॉप हो जाएगा अपने आप।
Skylight closing. Skylight closing.
तो इस तरह का ये mechanism आई होप पसंद आया होगा।
Skylight pause.
लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। Thank you very much. Comment करेंगे मुझे अच्छा लगेगा। Love you all.